सुबह के नाश्ते में बनाएं या शाम के स्नैक्स में, ये सबको बहुत पसंद आएगा। एक बार बनाने के बाद इस नाश्ते की डिमांड बार बार होगी। और इस नाश्ते के लिए हमने यहाँ पर ये 1 कप चावल लिए हैं। चावल कोई से भी ले सकते हैं इस नाश्ते के लिए। अब इसमें डालेंगे आधा कप चने की दाल। दाल और चावल को पानी से 4 से 5 बार अच्छे से धो लें। देखिए, हमने 4 से 5 बार दाल चावल को धो लिया है। इसका जो पानी है वो सारा स्ट्रेन कर दिया है। अब इसमें आधा कप दही डालेंगे और ये दही थोड़ा सा खट्टा है। और साथ ही इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। अगर दही थोड़ा सा पतला हो तो पानी थोड़ा सा कम भी रख सकते हैं। दाल चावल पानी में अच्छे से भीग जाने चाहिए। तो मैंने यहाँ पर ये 2 चम्मच पानी और डाल दिया है। बस इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि इसी पानी के साथ हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए, ये दाल अच्छे से भीग गई है और ये देखिए स्पून से डिप करके भी देख सकते हैं। तो बस अब हम इसे ढक देंगे और 7 से 8 घंटे के लिए दाल चावल को अच्छे से भीगने देंगे। आप चाहें तो ओवरनाइट भी इसे रख सकते हैं। 7 से 8 घंटे के बाद दाल और चावल अच्छे से भीग गए हैं। अब एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें ये दाल और चावल डाल देते हैं। यहाँ पर हमें इनका एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। बाउल में जो पानी है उसी पानी के साथ हम इसे ग्राइंड करेंगे। एक्स्ट्रा पानी हमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। ये देखिए, एकदम स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार है। और जो बाकी की बची हुई दाल है इसमें 1 छोटा चम्मच चीनी डालेंगे और एक हरी मिर्च और एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। तो आप चाहें तो हरी मिर्च और अदरक स्किप कर सकते हैं, लेकिन चीनी स्किप ना करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा ढोकले में। इन्हें भी इनके साथ अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और ये बैटर बन करके तैयार है। ये देखिए कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये रुक रुक कर गिरा है। बस ऐसा ही हमें इसे बनाना है। इससे ज़्यादा पतला ना करें इसे और ना ही इससे ज़्यादा गाढ़ा रखें। बस इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम 1 छोटा चम्मच नमक डालेंगे और साथ ही आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा या मीठा सोडा। इसके जगह आप 1 छोटा चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट भी ले सकते हैं। और साथ ही 3 छोटे चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने से dhokla मॉइस्ट बनेगा। तो बस इन दोनों को हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, जैसे जैसे हम इसे मिक्स करेंगे ये बैटर एकदम फ्लफी हो जाएगा। ये देखिए, ये बैटर डबल हो चुका है। तुरंत ही इस बैटर को हम एक थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये 10 इंच की थाली है और इसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। इसमें ये सारा बैटर ट्रांसफ़र कर देंगे। 2 से 3 बार इसे टैप कर दें अब इस थाली को हम स्टीमर में रखेंगे। थाली में dhokla बनाने से इसे बनने में बहुत कम टाइम लगता है। और कढ़ाई में हमने 2 गिलास पानी को गर्म होने के लिए रखा था। पानी तेज़ गर्म हो चुका है। इसमें एक छोटा सा स्टैंड रखा है। अब इसके ऊपर ये थाली रख देंगे। अब इसे अच्छे से कवर कर दें और हाई फ्लेम पर 15 मिनट के लिए इसे स्टीम कुक होने दें। 15 मिनट के बाद ये देखिए, ये बहुत अच्छे से फूल गया है। नाइफ़ डालकर इसे चेक करते हैं। नाइफ़ एकदम क्लीन आया है, यानी dhokla बन करके तैयार है। तो बस इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसके पीसेस कट कर सकते हैं। अभी ये काफ़ी गर्म है और ये देखिए कितना सॉफ्ट dhokla बना है। तो एक बार दाल चावल से dhokla ज़रूर से बनाइएगा, एकदम सॉफ्ट और जालीदार dhokla बनकर के तैयार होगा। इस तरीके से
अब ये थोड़ा सा ठंडा भी हो चुका है तो इसके पीसेस कट कर लेंगे। काटने से आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट बना है। एकदम सॉफ्ट और जालीदार चावल और दाल का dhokla बन करके तैयार है और खाने में ये बहुत बहुत टेस्टी है। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी है। जैसे ही हम इसे प्रेस कर रहे हैं ये वापस ऊपर आ रहा है।
अब इसके लिए एक टेस्टी सा तड़का बना लेते हैं, जिसके लिए हम फ्राई पैन में लेंगे 2 छोटे चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म होगा इसमें 1 छोटा चम्मच राई डालेंगे, थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब साथ ही इसमें करी पत्ता और हरी मिर्च डाल देंगे। अब इस ढोकले को आप ड्राई रखना चाहें तो इसमें पानी ऐड ना करें, नहीं तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें। मैंने यहाँ पर ये 1/4 कप पानी लिया है। साथ ही थोड़ा सा नमक डाल देंगे। चीनी हमने पहले ढोकले के बैटर चीनी हमने पहले से ऐड कर दी थी, तो इसमें चीनी ऐड नहीं की है। आप चाहें तो इस स्टेज पर चीनी भी ऐड कर सकते हैं। और बस इस तड़के को हम तुरंत ही ढोकले के ऊपर डालेंगे। और थोड़ा थोड़ा करके एक एक पीस पर इस तरीके से डालें, जिससे इन सभी पीसेस में तड़के का टेस्ट आएगा। और इसे हम गार्निश करेंगे बारीक कटे हरे धनिए के साथ। और तैयार है एकदम हेल्दी बहुत टेस्टी दाल और चावल का नाश्ता। आप भी इसे बनाइएगा ज़रूर और अपने कमेंट्स में साथ शेयर कीजिएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें और बेल बटन प्रेस करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.